Hello everyone and welcome back to the world's fastest and easiest spoken English course. I know कि आज की इस वीडियो के लिए आप बहुत एक्साइटेड हैं एंड कमेंट सेक्शन देखकर मैं भी इतना ही एक्साइटेड हूं। स्टार्ट करने से पहले एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं, इसको नोट करके रख लो। जो कोई भी व्यूअर्स वीडियोस को स्किप कर करके देखते हैं, मैं उनको यह बता देना चाहूंगा कि अगर आप में इतनी भी पेशेंस नहीं है कि आप सिर्फ 10-10 मिनट की 6 वीडियोस पूरी देख सकें, तो I am sorry, आप नहीं सीख पाएंगे। बिकॉज यहां हर बात इंपॉर्टेंट है। कोर्स से पहले वाली वीडियो भी इंपॉर्टेंट है, वरना आप कोर्स का कंसेप्ट ही नहीं समझ पाएंगे। एंड आई गारंटी यू कि जिनको यहां नहीं आई उनको कहीं भी नहीं आएगी। सो, आप में से जिस किसी ने भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज वापस जाकर के पहले उस वीडियो को देखें और फिर उस वीडियो के एंड में दी हुई 3 forms of the verbs learn कर लें, उसके बाद इस वीडियो पर वापस आएं। Let's start now. Why people hesitate? क्यों नहीं बोल पाते हैं हम? हम में से ज्यादातर लोग इंग्लिश लिख और पढ़ तो पाते हैं बट बोल नहीं पाते। ऐसा क्यों होता है? फर्स्ट रीजन है ये, ओफ इतना फस, ऐसे सीख रहे हैं आप सालों से इंग्लिश को। स्कूल्स में भी ऐसे सीखी, कॉलेजेस में भी ऐसे सीखी और अब आपके english speaking इंस्टीट्यूट्स भी ऐसे ही सिखा रहे हैं। मैं नाम तो नहीं लूंगा यहां, बट यह चार्ट भी एक फेमस english speaking इंस्टीट्यूट का ही है। डोंट यू थिंक कि अगर ऐसे ही आनी होती तो अब तक आ ही गई होती? Do you know what's the problem here? Actually you and your institute both are trying too hard. सब कुछ सीख जाना चाहते हो एंड देन बोलते वक्त सारा ज्ञान इंप्लीमेंट कर देना चाहते हो। सोचते हो कि उसके बाद इजीली बोल पाएंगे। अरे यार, एक लैंग्वेज ही तो है, कोई पीएचडी थोड़ी ना करनी है इंग्लिश में, सिर्फ फ्लुएंटली बोलनी ही तो है। अब माइंड में इतनी grammar, इतने रूल्स का लोड लेकर कैसे बोलोगे? हाँ, लिख पढ़ तो पाओगे बट रूल्स एंड grammar का इतना फस तुम्हें बोलने कभी नहीं देगा। अब बात करते हैं कि देन मेरे पास ऐसा क्या जादू है, तो मैं आपके लिए यह सारा फस हटा दूंगा और इसे आपके लिए दुनिया में सबसे आसान बना दूंगा। और हाँ, तब भी आप ग्रामेटिकली बिल्कुल करेक्ट बोलेंगे। कैसे? तो यह रहा वह मैजिक। यस, यही है मेरे मैजिकल नोट्स। बस 20 टू 30 वर्ड्स के सिंपल से दिखने वाले ये 2 पेजेस बहुत मैजिकल हैं। आपको शायद ये मजाक लगे but this is 100% true that these 2 pages have everything you need to speak fluent.
बस इनका यूज सीखना है आपको। आइए समझा देता हूं कि ये है क्या और कैसे सिर्फ ये 20 टू 30 वर्ड्स के 2 पेजेस आपको इंग्लिश सीखने में बिल्कुल फ्लुएंट कर देंगे। सबसे पहले तो आपको मुझ पर ब्लाइंड ट्रस्ट करना होगा। अपने माइंड को बिल्कुल जीरो कर दो। जो भी रूल्स एंड grammar आज तक सीखी है सब भूल जाओ। Make your mind blank, side कर दो अपनी सारी इंग्लिश knowledge को। आई I mean mean कि उसे प्लीज अपने पास ही रखो एंड यहां कोई भी अपना रूल नहीं लगाना। अपने सारे लॉजिक्स इस कोर्स से दूर रखो कुछ दिन। बस 6 वीडियोस तक मुझ पर आंख बंद करके विश्वास करो। और इतने सालों से इतने रूल्स और इतनी grammar से नहीं कर पाए तो एक बार सिर्फ 60 मिनट्स मुझ पर भरोसा करो और जैसे जैसे मैं सिखाऊं वैसे ही करते जाओ और फिर देखो कैसे मैं आपको बिल्कुल फ्लुएंट कर दूंगा। Because if I have learn this way, why can't you? Trust me, मैंने खुद ऐसे ही सीखी है। सबसे पहले आप एक लॉन्ग साइज का रजिस्टर ले लीजिए, कोई बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, हार्डली 20 टू 25 पेजेस का बस। एंड रजिस्टर ही लेना, नोटबुक नहीं चलेगी। जैसे बोलूं हर चीज ठीक वैसे ही करनी है। I told you ना कि इन 6 वीडियोस तक अपने लॉजिक्स बिल्कुल नहीं लगाने, लाइक कि मैं तो स्क्रीनशॉट ले लूंगा या वीडियो को सेव कर लूंगा, नहीं। अब उस रजिस्टर पर सब कुछ बिल्कुल ऐसे ही नोट कर लेना, एकदम ऐसे ही एग्जैक्टली सेम जैसा मैं दिखाने जा रहा हूं। लाइक कि अगर यहां प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर तीनों कैप्स में हैं तो आपको भी कैप्स में ही लिखना है। और इसके बाद आप देखोगे कि प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर तीनों अंडरलाइंड हैं, तो आपको भी अंडरलाइन करने हैं। इसके बाद नॉन एक्शन भी अंडरलाइंड है और राइट साइड में एक्शन ये भी अंडरलाइंड है, तो आपको ये सब अंडरलाइन करना है। अब आते हैं लेफ्ट में। देखो जो इज है इसके ठीक ऊपर एस मेंशन है, ऐसे ही जो आई है वो एम के ऊपर मेंशन है एंड पी आर के एग्जैक्ट ऊपर मेंशन है, तो आपको भी ऐसे ही करना है। देन पी वर्ब के ठीक ऊपर मेंशन है और उसके बाद S plus S slash E S के ठीक ऊपर मेंशन है, तो आपको भी ठीक ऐसे ही मेंशन करना है। कहने का मतलब है कि एग्जैक्टली सब कुछ बिल्कुल एज इट इज करना है जैसे यहां लिखा हुआ है, हर चीज ऐसे ही लिखनी है। अब आगे चलते हैं। डू के ठीक ऊपर पी मेंशन है एंड एस जो है वो डज के ठीक ऊपर मेंशन है।
In the same way was के ठीक ऊपर एस एंड पी वर के ठीक ऊपर मेंशन है। तो ये सब बिल्कुल ठीक एज इट इज करना है। उसके बाद लास्ट में फ्यूचर पर आ जाइए। यहाँ शेल जो है आप देखोगे इसे कट किया हुआ है, तो आपको भी इसे कट कर देना है और इसके आगे क्रॉस भी लगा हुआ है तो क्रॉस भी लगाना है। And now will plus verb, इसके ठीक आगे टिक लगा हुआ है तो आपको भी टिक लगा देना है। कहने का मतलब है कि अपनी तरफ से ना कुछ ऐड करना है ना इसमें से कुछ माइनस करना है, as it is ditto same to same बनाना है। और नीचे का पेज देखो ब्लैंक है, मतलब आपको हाफ पेज तक ये सब एडजस्ट कर लेना है और नीचे का हाफ पेज ब्लैंक छोड़ देना है। इसके बाद पेज नंबर टू को भी एज इट इज एक सेपरेट पेज पर कॉपी कर लेना है एंड इसमें भी ऑलमोस्ट नीचे का टू थर्ड स्पेस ब्लैंक छोड़ना है। आइए अब आपको आगे का रोड मैप समझा देता हूं। नेक्स्ट क्लासेस में आपको यह रजिस्टर अपने सामने रखना है जिसमें ये दोनों पेजेस ठीक ऐसे बने हुए हों जैसे मैंने बताए। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, साथ में एक रफ प्रैक्टिस नोटबुक भी रखनी है। अब coming three videos twenty first October, twenty third October and then twenty eighth October तक आपको उससे ज़्यादा इंग्लिश आ जाएगी जितनी लास्ट टेन ईयर्स में भी आपके स्कूल्स और कॉलेजेस आपको नहीं सिखा पाए। मैं यह सारा फस हटा दूंगा और बस ट्वेंटी टू थर्टी वर्ड्स के इन्हीं नोट्स को यूज करके आपको फाइव इजी से रूल्स सिखाऊंगा और सिखाने के बाद उसमें से भी थ्री रूल्स डिलीट कर दूंगा, बचेंगे सिर्फ टू रूल्स। बस यही रूल्स आपकी फ्लुएंसी की की है। एक एक वर्ड के सिर्फ टू रूल्स, बस लगाते जाओ और फ्लुएंटली इंग्लिश बोलते जाओ। जी हाँ, नेक्स्ट वीडियो तक जिस किसी ने भी प्रीवियस वीडियो वाली three forms of the verbs learn नहीं की है वो उन्हें लर्न कर ले। बस यही तो एक छोटा सा काम बोला है यार करने को। चलिए अब जाते जाते एक मैजिक ट्रिक सिखा कर जाता हूं। एक्चुअली इंग्लिश में rules of using will and shall are quite difficult. Means कि कहां विल यूज करना है और कहां shall, it is complicated. Even इसके रूल सीखने के बाद भी लोग कंफ्यूज रहते हैं और मिस्टेक्स करते रहते हैं। अब नेक्स्ट टू मिनट्स में मैं आपको एक अमेजिंग ट्रिक सिखाने जा रहा हूं जिससे आपको रूल्स सीखने ही नहीं पड़ेंगे और आप कभी कोई मिस्टेक भी नहीं करेंगे। मैं आपके लिए विल एंड शैल के रूल्स खत्म करने जा रहा हूं। तो ट्रिक यह है कि whenever you have to speak, use will only, and that's entirely perfect way of speaking. Watch any of the Hollywood movies, television shows, players interviews, you will hardly find anyone using shall while speaking. Go to US even, वहां भी बोलते वक्त आपको कोई shall use करता नजर ही नहीं आएगा।
Now comes the writing part. तो लिखते वक्त आपको एपोस्ट्रोफी लगा करके डबल एल का यूज करना है, which is actually the short form for both will and shall. Like अगर मैं कंफ्यूज हूं कि it is I will go to market और I shall go to market, तो I will write it as I will go to the market. Similarly, he will fly a kite tomorrow, they will go to a party next Friday, and I will climb the mountain tomorrow. Apostrophe double L को will की जगह will पढ़ा जाएगा and shall की जगह shall पढ़ा जाएगा। तो हो गया ना सारा फस खत्म। बोलते वक्त यूज will and लिखते वक्त एड एपोस्ट्रोफी डबल एल। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह ट्रिक कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऑन द गिवन डेट्स। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे कॉन्फिडेंट।